आज हम सादे सूट को काटना देखेंगे। तो इसके लिए हम अपने सूट के कपड़े को बीच से मोड़ देंगे, उल्टी साइड से मोड़ेंगे कपड़े को इस तरीके से, और बीच से मोड़कर इसको बिछा लेते हैं। लंबाई में हमने बीच से मोड़ दिया है इसको, ये हमने सेट करके बिछा लिया है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको बिछाया है। अब ये ऊपर वाला पोर्शन जो प्लेन पोर्शन है इसको हम बोट नेक बनाएंगे यहाँ पे, इसलिए हम इसको भी सूट में ले लेंगे। अब पहले कपड़े को हम ऊपर से सीधा कर देते हैं। ये देखिए अब हम निशान लगाना शुरू करते हैं। शोल्डर हमने सात ले लिया है, मुड्ढा भी हम सात ही लेंगे, सात इंच। इस तरीके से सात इंच हमने तीरा ले लिया है और सात इंच ही हमने मुड्ढा ले लिया है। अब हम चेस्ट का निशान लगा लेते हैं। तो चौंतीस के हिसाब से हमें साढ़े आठ चेस्ट लगाना है। चौंतीस का वन फोर साढ़े आठ, तो साढ़े आठ हमने ले लिया है और इस तरीके से लाइन खींच देंगे। ये देखिए साढ़े आठ पे हमने ये लाइन खींच दी है। अब हम कमर का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट के निशान से सात इंच नीचे एक पॉइंट लगाएंगे यहाँ पे। तो ये सात इंच नीचे हम कमर का निशान लगाएंगे। कमर हमें अट्ठाईस लेनी है, तो अट्ठाईस का वन फोर सात और आधा इंच लूजिंग का साढ़े सात पे हमने निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे भी हम एक लाइन खींच देंगे। अब इस निशान से सात इंच नीचे फिर एक पॉइंट लगाएंगे। ये निशान हम हिप के लिए लगा रहे हैं। अब कमर के निशान से सात इंच नीचे यहाँ पे एक पॉइंट लगा लिया है हमने। ये देखिए ये निशान हिप का है, तो हिप हमें चालीस लेना है। चालीस का वन फोर्थ दस। ये देखिए सात इंच नीचे हमने एक ये निशान बनाया। इस लाइन को दस पे हम निशान लगा देंगे और लाइन खींच देंगे। तो ये दस इंच हमारा हिप का निशान हो गया। अब इन तीनों को मिला देते हैं, तीनों डॉट पॉइंट्स को ये मिला देंगे। अब हम इसको मिलाने के बाद पहले हम मुड्ढे की गोलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से मुड्ढे की गोलाई लगा ली हमने और यहाँ पे हम कमर को भी हल्का सा गोल कर लेते हैं। ये हमने लगा दिया है। अब चौक लगाने हैं हमें। चौक के लिए क्योंकि स्ट्रेट सूट है तो हमें बिल्कुल सीधी लाइन खींचनी है। हिप से सीधी सीधी लाइन नीचे तक हमें खींच लेनी है। लंबाई हम सूट की अपने हिसाब से ले लेंगे। हमने पूरा कपड़ा जितना लंबाई है सब ले ली है, चालीस लंबाई है इसकी। अब ये देखिए हमने चौक बिल्कुल हिप की सिधाई में हमें सीधा सीधा लाइन हमने खींच दी है। अब हम मार्जिन ले लेते हैं। मार्जिन हम अपने हिसाब से डेढ़ या दो इंच ले लेते हैं। हम डेढ़ इंच मार्जिन ले रहे हैं। तो अब इस फिटिंग की डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हम लाइन खींच लेंगे इस तरीके से मार्जिन के लिए। चौक पे भी हम लाइन खींच लेते हैं। अब ये हमने कुर्ते का फ्रंट ड्राफ्ट कर लिया है। अब इसको हम काट लेते हैं।
ये हमने आगे का पार्ट काट लिया है। अब इसी को पीछे वाले पार्ट पे रखकर पीछे का पार्ट भी काट लेते हैं। अब हम पीछे का पार्ट काट लेते हैं। इसके लिए हमने कपड़े को ऐसे बिछा लिया है। अब इसके ऊपर हम आगे का कटा हुआ वाला पार्ट बिछा लेंगे इस तरीके से। इसको सेट कर लेते हैं। ये देखिए, और इसको भी अब हम काट देंगे। इसके ऊपर रखकर हम ऐसे ही इसको बस काट लेना है। आगे पीछे बराबर कटेगा। और ये हमारी सूट की ड्राफ्टिंग और सूट की कटिंग हमने कर ली है। बहुत ही इजी तरीके से ये ड्राफ्टिंग हमने करना बताया है। अब हमारा फ्रंट और बैक दोनों कट गया है। ये देखिए, बहुत ही सिंपल तरीके से हमने सूट की कटिंग कर ली है।